तो बजाज भाई कितनी बाइकें निकालेगा, कितनी बाइक निकालेगा, जिसका हमें बेसब्री से इंतजार था एन टू फिफ्टी। तो फाइनली भाई 2024 वाली एन टू फिफ्टी अपने सामने मौजूद है, जिसके दो कलर आए हैं, एक आपको सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा और ये मेरा favourite colour black, dark piano black colour में आप लोगों को ये गाड़ी देखने के लिए मिल जाएगी। कितने का प्राइस है, क्या क्या चेंजेस है, क्या क्या नई चीज़ें इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगी, वो सारी की सारी बातें करेंगे आज इस वीडियो के अंदर। सबसे पहला बात कर लेते हैं भाई इस गाड़ी के लुक्स की। लुक्स में कोई मेजर चेंजेस नहीं किए हैं कॉस्मेटिक्स में, जो चेंजेस किए गए हैं वो किए गए हैं ग्राफिक्स में। जस्ट लाइक पहले ये वाली स्ट्रिकिंग नहीं आया करती थी, ये देखो यहाँ पे आपको दिखने ना रेड स्ट्रिपिंग और ये ग्रे, और साथ ही साथ यहाँ पे 250 बहुत मतलब इतना थ्री डी टाइप का लग रहा है कि कोई बंदा सामने से देखेगा ना उसे आधा तो समझ में भी नहीं आएगा, और जब समझ में आएगा तो वो काफ़ी काफ़ी हद तक मेल्ट हो जाएगा इस गाड़ी के प्रति। तो ये चीज़ मेरे को कॉन्ट्रास्ट, कलर कॉन्ट्रास्ट भी थोड़ा सा अच्छा लगा कि जिन लोगों को डार्क थीम पसंद है उन लोगों के लिए ये कलर मौजूद है। और साथ ही साथ ये रेड कलर सोने पे सुहागा वाली बात है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा और रेड कलर का टच देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी अगर मैं और कॉस्मेटिक्स की बात करूं या दिखने दिखाने की या लुक्स की बात करूं तो और कोई ऐसा मेजर, ऐसा कोई मेजर चेंज नहीं है इस गाड़ी के अंदर। बाकी नॉर्मल दिखने में ऐसी सिंपल जैसे पहले आया करती थी वैसी ही है। अब बात कर लेते हैं प्राइस की कि प्राइस में कुछ इंक्रीमेंट हुआ है या नहीं हुआ। अभी जो ऑन रोड प्राइस है वो सामने निकल के नहीं आया। एक्स शोरूम की बात करूँ तो एक लाख बावन हज़ार रुपये के आसपास आपको इसकी एक्स शोरूम देखने के लिए मिल जाएगी। बाकी जो एक्यूरेट होगा वो मैं स्क्रीन पर लिख दूंगा और शायद मैं अपने किसी नेक्स्ट शॉट में आप लोगों को बता दूं कि ऑन रोड कितने की पड़ने वाली है। पर अगर मेरा जहां से सिक्स सेंस कहता है कि अगर पुरानी वाली जो एक्स एन टू फिफ्टी थी उससे अगर मैं कंपेयर करूं तो सात से आठ हज़ार रुपये डेफिनेटली बढ़ने चाहिए। वो क्यों बढ़ने चाहिए वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले चेंजेस के बारे में बात करेंगे। भाई यू एस डी सस्पेंशन जो पहले नहीं आया करते थे ना, ये देखो। हाँ, और मुझे नहीं लगता कि एन एस दो सौ वाले हैं ना, क्योंकि एन एस दो सौ वाले सस्पेंशन ना इतने ज़्यादा यू एस डी वाला काम नहीं कर पाते, वो हल्का फुल्का टेलीस्कोपिक अपना छाप छोड़ देते, पर ये सस्पेंशन देखने में अच्छे खासे मोटे लग रहे हैं। सीरियसली भाई ये चीज़ देख के ना मेरा मन काफ़ी मेल्ट हुआ, क्योंकि मैं इसको टॉप स्पीड पे जब चलाता था ना या 120 के प्लस में जाता था, आप मैंने आपने मेरी कई सारी वीडियोस में भी देखा होगा कि इसकी सस्पेंशन का रिस्पॉन्स ना उतना ज़्यादा खास नहीं आता था, गाड़ी बहुत ज़्यादा झूलती थी। तो अब वैसी शिकायत नहीं मिलने वाली आप लोगों को। अब इसके अंदर U F G, U S D suspension मिलेंगे, अपसाइड डाउन फॉक्स, जिसकी वजह से क्या होगा, जो इसकी स्टेबिलिटी है हाई स्पीड पर जाके वो बहुत ज़्यादा बढ़िया होने वाली है। और एक भाई मैं कसम से बताते हुए इतना खुश हो रहा हूँ और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि बजाज ने अपनी किसी सेगमेंट की किसी बाइक में इतना जल्दी अपडेट नहीं है। जस्ट लाइक आर एस हो गई या एन एस हो गई, कभी उनके टायरों में अपग्रेड नहीं किया गया। बारह साल हो गए, दस नौ साल जितने भी उसको स्टार्ट हुए हो गए, आज तक कभी भी टायर में अपग्रेड नहीं हुआ। इसको आए हुए मार्केट में चार से तीन साल हुए होंगे। ये देखो भाई 110 सेक्शन का टायर, इतना बेहतरीन टायर भाई एम आर एफ का। अब जो स्टेबिलिटी की शिकायत थी ना, एक स्टेबिलिटी की जो शिकायत थी ना, वो अब बिल्कुल नहीं होने वाली। सस्पेंशन तो यूएसडी आया, आ गए आ गए। जैपर के यहाँ पे आपको 110 सेक्शन का टायर देखने के लिए मिलेगा, 110 70 17, 110 सेक्शन का आपको यहाँ पे फ्रंट टायर देखने के लिए मिलेगा। और पीछे वाला अगर रियर टायर की मैं बात करूँ, आपको लगता है कि कभी बजाज एन एस और आर एस में अपडेट देगा? हम क्वेश्चन करते करते थक गए, हम अपने टिप्पणियाँ देते देते थक गए कि बजाज आर एस पे टायर अपग्रेड कर दो, नहीं करा। इसके अंदर भाई 140 सेक्शन का दे दिया 140 70 17 देख रहे हो भाई 140 सेक्शन का टायर आ गया। तो अब इसके अंदर आपको चौड़े चौड़े और बड़े बड़े टायर देखने के लिए मिलेंगे। आप लीन करो, हाईवेज पे भगाओ, सिटी में चलाओ, नॉर्मल गली मोहल्ले में चलाओ, जिस मर्जी उस कंडीशन में चलाओ, आपको कभी भी भाई कॉन्फिडेंस को लेके या टायर को लेके अब शिकायत नहीं आने वाली। हाई हाई स्पीड पे स्पेशली मैं बता रहा हूँ, क्योंकि हाई स्पीड पे ना थोड़ा सा कॉन्फिडेंस ये लूज़ करा करती थी, वो सारी चीज़ें हो गई। देखो मैं एक चीज़ और बता दूँ, डुअल चैनल एबीएस तो आया ही करता था पहले, इसके अंदर नॉर्मल ब्रेकिंग सिस्टम था, अब इसके अंदर पेटल डिस्प्ले आ गई है, जिसकी वजह से आराम से जो ये डिस्प्ले है ये थोड़ी सी ठंडी भी रहती है और आराम से बढ़िया की जो आ, मतलब जो गाड़ी के ब्रेकिंग सिस्टम है वो इस इस तरीके से वर्क करता है कि आप लोगों को जिस हिसाब से इस गाड़ी के अंदर पावर मिलेगी ना, उस हिसाब से ही आपको इस गाड़ी का रिस्पांस मिलेगा ब्रेकिंग को लेके। तो आगे वाली और पीछे वाली दोनों ही डुअल चैनल एबीएस है, बहुत बढ़िया ब्रेकिंग सिस्टम है। वो मैं नेक्स्ट वीडियो में राइड रिव्यू करूंगा, तब मैं आपको डेफिनेटली जरूर दिखाऊंगा। किल स्विच की बात करूं या स्विचेस क्वालिटी की बात करूं, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई है, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई है। ये आप चलाओगे ना या आप इसको एज ए फील भी करोगे तो भी आप लोगों को अच्छा सा देखने के लिए मिलने वाला है। लगे हाथ में आप लोगों को एक वो भी दिखा देता हूँ, उसका साउंड, एग्जॉस्ट का साउंड आ कैसा रहा है। बहुत बेसी सा, बहुत थम्पी सा साउंड है। राइड वगैरह पे अगर आप इससे करोगे ना तो कभी भी आपको ऐसा फील नहीं होगा कि मुझे एग्जॉस्ट लगाने की ज़रूरत है या गाड़ी की आवाज़ एकदम रद्दी आ रही है, ऐसा कुछ कभी फील नहीं होने वाला। और जो सबसे हाईलाइट पॉइंट है भाई इस गाड़ी का, जो आज के टाइम पे आप लोगों को डेफिनेटली ऐसा मेल्ट कर देगा कि इस प्राइस रेंज में इतने सारे फीचर और बजट फ्रेंडली गाड़ी, मतलब आफ्टर सर्विस भी अगर आप इसकी सर्विस वगैरह मेंटेनेंस कॉस्ट वगैरह भी देखोगे वो भी इतनी सस्ती आ जाती है। उन सारे प्राइस ब्रैकेट के अंदर ये इतने सारे फीचर दे रही है। ये देखो पास से मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इसके अंदर आ गया भाई फुल्ली डिजिटल मीटर। ये देखो, हाँ पूरे तरीके से ये चालू होगा। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी इसके अंदर आ गई है। ये देखो यहाँ पे ऊपर ब्लूटूथ बन रहा है ना, ये मोड वाला बटन दबा के ये सारी चीज़ें दबा के आप इसे सिलेक्ट भी कर सकते हो। अब मैं दिखाता हूँ आपको इसके मीटर के अंदर मिल क्या क्या जाता है। एक तो यहाँ पे आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, साथ ही साथ ये देखो traction control system, M T C motorcycle traction control. तो जो भाई इस गाड़ी के पावर को जिन लोगों ने चखा हुआ है ना, तो उन लोगों को पता चलेगा कि हाँ भाई ट्रैक्शन कंट्रोल इस गाड़ी में डेफिनेटली ज़रूर होना चाहिए था। और ये एक चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगी कि हाँ धीरे धीरे सेफ्टी को लेके बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रही है कंपनी, सेफ्टी को लेकर अपना कदम एक कदम आगे ही चल रही है और गाड़ियों के मुकाबले। एक बार और मैं बटन दबाता हूँ, के अंदर भाई तीन तरीके के मोड आ गए हैं, रेन मोड, ऑफ रोड और नॉर्मल रोड। अब भाई इसको लेके ना अगर आप इस मतलब इस तरीके से चलोगे, अगर रेन में इसको चलाओगे मोड लगा के, तीन तरीके के मोड्स मिलेंगे, तो आपकी जो माइलेज है ना उस पर भी डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ने वाला है। आपकी जो माइलेज है पहले वाली एन टू फिफ्टी के मुकाबले फार बेटर इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। 14 लीटर का आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक मिलेगा। माइलेज अगर आप इससे एक्सपेक्ट कर रहे हो तो 32 के अप्रॉक्स ये आराम से इजीली माइलेज 32, 35, 38 के बीच में आराम से इजीली माइलेज ये निकाल के दे देती है। पूरी गाड़ी के अंदर ऑल एलईडी सेटअप आता है, तो आपको ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली कि आपको ऐसा लगे चीप क्वालिटी का कोई काम इस गाड़ी के अंदर यूज़ किया गया है। आप इसके इंडिकेटर ले लो, फ्रंट इंडिकेटर, रियर इंडिकेटर हो गए, एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प भी इसके अंदर है ऑलरेडी, सारी चीज़ें इसके अंदर जो भी हैं ए टू जेड सारी की सारी एलईडी है भाई। तो आपको हेलोजन वाली शिकायत या चीप क्वालिटी वाली शिकायत ऐसी कभी नहीं मिलने वाली है। और अगर बिल्ड क्वालिटी के ऊपर बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है ऐसे कि पीछे वाला जो पोर्शन है ना, इसके ऊपर डेफिनेटली काम किया गया है, क्योंकि ये मैट फिनिश में आता है, पहले थोड़ा सा पियानो फिनिश में आता था, ये पीछे वाला मैट फिनिश में, आगे वाला पियानो फिनिश में, मतलब ग्लॉसी ब्लैक जिसे हम कहते हैं। तो मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पे स्पार्कल स्पार्कल करके आपको यहाँ पे ये बजाज की बहुत सारी आपने बैकलाइट्स में देखा भी होगा, ऐसे ही थंबनेल बने आते हैं जिसके अंदर स्पार्कल से लगे होते हैं। ये थोड़ा सा चेंज है, पीछे वाला इसका टायर हगर जिसे हम कहते हैं, साइड में सारी गार्ड मिल जाएगा। पर एक चीज़ मेरे को अभी भी ऐसा लगता है थोड़ी सी मिसिंग है, वो मेरे को लगता है कि शायद अगले वाले वेरिएंट में या कभी आने वाले फ्यूचर टाइम में वो सुधार दे। इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं भाई पाँच गियर, ये दिखाता हूँ मैं आप लोगों को पास से, जो मुझे लगता है कि आज के टाइम पे अगर ये थोड़ी सी एक स्पोर्ट्स सेगमेंट की बाइक बन रही है, नेकेड स्पोर्ट्स बाइक बन रही है, तो आज के टाइम पे कंपनी को कम से कम इसके अंदर छः गियर डालने चाहिए थे। बाकी कोई नहीं, आने वाले एज सुन एज पॉसिबल जिस तरीके से या जिस टाइम के अकॉर्डिंग या जिस टाइम के अकॉर्डिंग बजाज अपनी चीज़ों पे वर्क कर रहा है ना, या जैसे जैसे जल्दी जल्दी नए नए फीचर इनके अंदर डाल रहा है, मुझे नहीं लगता कि कोई कमी रहने वाली है। फटाफट इसके अंदर शायद अपकमिंग वाली एन एन टू फिफ्टी के अंदर छः गियर आ भी जाएँ। तो ये थोड़ी सी मेरे को मिसिंग लगती है। बाकी वाइब्रेशन और हीटिंग इशू की बात करूँ, मुझे नहीं लगता इस गाड़ी के अंदर कोई वाइब्रेशन है, क्योंकि मैंने भी चलाई है। पर हाँ, अगर आप हाई आरपीएम पे हो तो आपको इस गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन भी देखने के लिए मिल सकती है, थोड़ी बहुत मिनिमल सी। बाकी वो रखने के ऊपर बात है, आप गाड़ी को रखते कैसे हो। और हीटिंग इशू दिल्ली जैसे शहर में तो मिल सकता है, बाकी हाईवेज़ वगैरह पे आपको कोई भी हीटिंग इशू नहीं मिलने वाला। बाकी अगर अदर किसी चेंजेस की बात करूँ तो और कुछ नहीं है। स्लीपर क्लच इस गाड़ी के अंदर पहले भी आया करता था और अभी भी आता है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। एडजस्टेबल नहीं है <clears throat> क्योंकि प्राइस का ब्रैकेट भी हमें देखना होता है ना कि किस ब्रैकेट, किस प्राइस ब्रैकेट में हमारी क्या क्या चीज़ें फिक्स होती हैं, क्या क्या नहीं होती हैं। और इस प्राइस ब्रैकेट में इतनी सारी चीज़ें मिल रही हैं तो ये तो भाई सोने पे सुहागा वाली चीज़ है। और बस यही है। बाकी थ्री डी में आपको यहाँ पे मडगार्ड देखने के लिए मिल जाएगा। बस भैया यही सारी चीज़ें थी। और बाकी होप्स हो जो चीज़ें मैंने let go कर दी है ना, लाइक इसका इंजन हो गया या इसकी ग्राउंड क्लियरेंस हो गई या जो इसकी सीट हाइट हो गई, वो ऑलमोस्ट सारी की सारी पहले जैसी है, सिमिलर है। 250 सीसी का ऑयल कूल्ड इंजन है, 25 की बीएचपी और 24 का एनएम है, वो ऑलरेडी आपको सारी चीज़ें पता होंगी, इसलिए मैंने उन चीज़ों को छोड़ के चेंजेस की तरफ मैं ज़्यादा हाईलाइट हुआ। और कैसी लगी वीडियो प्लीज़ कमेंट डाउन करके जरूर बताना। किसी मेरे भाई को अगर N250 चाहिए नई वाली तो शोरूम की डिटेल डिस्क्रिप्शन में जाके कॉन्टैक्ट करें।